हेलो मेरे प्यारे बच्चों, आज हम जा रहे हैं Worksheet नंबर 23 सॉल्व करने। आज का सब्जेक्ट है हमारा Social Science और हिस्ट्री। Social Science का हिस्ट्री का पार्ट है हमारा। आज का टॉपिक है हमारा Russian Revolution part 1। Russian Revolution, ठीक है, यानी रूस की क्रांति। इससे पहले हमने फ्रांसीसी क्रांति यानी कि फ्रांस रेवोल्यूशन के बारे में पढ़ा था। इस बार हम रशियन रेवोल्यूशन पढ़ने जा रहे हैं। रशियन रेवोल्यूशन क्या है और रशियन रेवोल्यूशन क्यों हुआ, ठीक है। हर कोई भी रेवोल्यूशन होता है, कोई भी क्रांति होती है, उसके पीछे एक कारण होता है, कोई ना कोई समस्या, कोई ना कोई कारण होती है जिसके कारण कोई भी रेवोल्यूशन क्रिएट होता है, ठीक है। तो क्यों हुआ रशियन रेवोल्यूशन और उसके बाद क्या हुआ वो हम आज की वीडियो में जानेंगे। हम Worksheet में सबसे पहले Worksheet में जो हमें थ्योरी दी हुई है उसे हम डिस्कस करेंगे, देन क्वेश्चन आंसर्स डिस्कस करेंगे। उसके बाद आपको आंसर्स प्रोवाइड किए जाएँगे। आप हमें टेलीग्राम पे भी ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ भी हम आपको आंसर्स प्रोवाइड करेंगे। अच्छा, सभी बच्चों को ये भी याद रखना है कि आपको रट्टाफिकेशन नहीं मारनी है, ना ही ये कि आंसर्स लिखे, कॉपी पेस्ट किया और स्कूल में सबमिट कर दिए, हो गया। सिर्फ इतना ही नहीं करना, हमें हमारे टॉपिक को समझना है, क्वेश्चंस को समझना है, आंसर्स को समझना है और उसके बाद हमें सोचना है कि हमारा टॉपिक डन हुआ। क्यों? क्योंकि एग्जाम में ये क्वेश्चंस आ सकते हैं, आपको रिपीट हो सकते हैं और ये क्वेश्चंस, ये जो टॉपिक्स हैं, यही आपकी study है जो स्कूल वाले फ्यूचर में आपसे इसके बेस पे क्वेश्चंस पूछ सकते हैं, एग्जाम ले सकते हैं और आपको अच्छे स्कोर्स मिल सकते हैं। तो आपको मेरी बात पे ध्यान देना है, अच्छे स्कोर्स चाहिए तो Worksheets को सिर्फ डन नहीं करना, समझना है फिर डन करना है, ठीक है। आई होप आप सब समझ गए हैं। चलिए आज का टॉपिक शुरू करते हैं। Before Russian revolution. Before Russian revolution मतलब रशियन रेवोल्यूशन के पहले क्या-क्या कारण थे, क्या-क्या चीज़ें थी। Russian, the Russian empire included current day Finland, Latvia, Estonia, parts of Poland, Ukraine and Belarus, Armenia and Azerbaijan. तो ये जो पार्ट्स है, ये जो कंट्रीज है, ये इनके करंट नेम है, आज के टाइम में इनके नेम है। ये भी पहले रशियन रेवोल्यूशन का पार्ट था, मतलब रशिया का पार्ट हुआ करते थे पहले ये सभी कंट्रीज, ठीक है। अब देखते हैं आगे। Russian emperor, Russian emperor Nicholas, Nicholas second. Nicholas second का मतलब होता है कि कोई भी पर्सन अगर एक नाम का होता है, उसी नाम का अगर दूसरा पर्सन फ्यूचर में आता है तो उसके नाम के साथ द्वितीय लग जाता है, यानी सेकंड लग जाता है, तीसरा आएगा तो थर्ड लग जाएगा, ठीक है। तो Nicholas second was an autocratic ruler. Autocratic ruler क्या होता है? स्वइच्छी। स्वइच्छी मतलब होता है जो अपनी इच्छा से कोई भी काम करे उसे स्वइच्छी बोलते हैं। मतलब कोई ऐसा राजा जो अपने अनुसार कोई भी नियम बनाए और आप पे थोप दे और आपको ज़बरदस्ती उनका पालन करना हो, आप चाहे कर पा रहे हो चाहे ना कर पा रहे हो, तो उसको बोलते हैं ऑटोक्रेटिक रूलर। तो निकोलस कैसा रूलर था?
ऑटोक्रेटिक रूलर था, ठीक है। Middle class liberals lacked political rights. जितने भी मिडिल क्लास लोग थे, यानी कि जो आप कह सकते हो गरीब से थोड़े ऊपर लोग थे, वो कैसे थे, उनको पॉलिटिकल राइट्स नहीं मिले हुए थे, राजनीतिक अधिकार नहीं मिले हुए थे। Political parties were illegal in Russia. Russia में जो पॉलिटिकल पार्टीज थी वो कैसी थी, इलीगल थी, अवैध थी, ठीक है। About 85% of population earn their living from agriculture. और देश की लगभग 85% पॉपुलेशन यानी कि जनसंख्या जो थी उनकी अर्निंग का सोर्स यानी कमाई का जरिया क्या था, एग्रीकल्चर यानी कि खेती, कृषि था। Only the rich farmers have their own land. सिर्फ जो रिच फार्मर्स थे, जो अमीर फार्मर्स थे, जिनके पास बहुत सारी ज़मीनें हुआ करती थी, उन्हीं के पास खुद की ज़मीन होती थी। The nobility, the crown and the Orthodox church own large properties. जो ऑर्थोडॉक्स चर्च वगैरह होते थे उनके पास भी बहुत ज़्यादा ज़्यादा मात्रा में प्रॉपर्टीज़ हुआ करती थी, ठीक है। Generally the relation between the peasants and landlords were not good. जो पीजेंट्स थे और जो लैंडलॉर्ड्स थे दोनों के बीच में जो मतलब रिलेशन थे वो अच्छे नहीं थे। अच्छा, पीजेंट्स कौन होते हैं? फार्मर और पीजेंट एक ही नहीं होते, ये बात आपको याद रखना है। फार्मर वो होते हैं जो अपनी खुद की ज़मीन पे खेती करते हैं, उनको हम फार्मर्स बोलते हैं। लेकिन जो किसान दूसरों की ज़मीन पे खेती करते हैं और उनको बदले में मजदूरी दी जाती है उसको पीजेंट्स बोलते हैं। तो यहाँ पे ज़्यादातर लोग कैसे थे? पीजेंट्स थे, फार्मर्स नहीं थे, पीजेंट्स थे। क्योंकि कुछ लोग जो थे लैंडलॉर्ड्स थे वो फार्मर्स थे, उनके पास बहुत सारी ज़मीनें थी, पर वो अपनी खेतों पे खुद खेती नहीं करते थे, दूसरे मजदूर हायर करके उनसे खेती करवाते थे, यानी पीजेंट्स से करवाते थे। तो पीजेंट्स बहुत ज़्यादा थे। तो पीजेंट्स और लैंडलॉर्ड्स के बीच में जो रिलेशन थे वो अच्छे नहीं थे। क्यों? उसका कारण आप समझ गए होंगे कि उनके साथ अत्याचार किए जाते थे। Many, uh, many times the peasants used to rebel for not paying rent और ओनिंग लैंड। बहुत बार ऐसा होता था कि दोनों के बीच में विद्रोह हो जाया करता था, पीजेंट्स और लैंडलॉर्ड के बीच में विद्रोह। पीजेंट्स जो थे वो विद्रोह कर दिया करते थे। उसका कारण क्या होता था कि वो उनके ऊपर बहुत ज़्यादा टैक्सेस लगा दिए जाते थे, वो टैक्सेस नहीं पे कर पाते थे या ज़मीन उनकी हड़प ली जाती थी। तो इन सारी चीज़ों के कारण उनके बीच में फाइट्स हुआ करती थी, ठीक है। Due to the tough geograph-, geographical conditions, जो वहाँ की जियोग्राफिकल कंडीशंस थी, यानी कि वहाँ की ज़मीन, पानी की सुविधा और ये सारी चीज़ें थी, वो अच्छी नहीं थी। Generally, uh, geographical condition generally only one crop was cultivated in a year. मतलब वहाँ की जियोग्राफिकल कंडीशन ऐसी थी कि पूरे साल में सिर्फ एक ही फसल उगाई जा सकती थी, एक से ज़्यादा फसल उगाई नहीं जा सकती थी। Prominent industrial areas were at Saint Peters, Petersburg and Moscow, ठीक है। तो प्रोमिनेंट इंडस्ट्रियल एरिया क्या थे वहाँ पे? कुछ इंडस्ट्रियल एरिया भी थे जो सेंट पीटर्सबर्ग एंड मॉस्को में थे। Here iron and steel And coal production increase rapidly. यहाँ पे क्या था, आयरन स्टील एंड कोल की प्रोडक्शन बहुत तेज़ी से बढ़ रही थी। The condition of labour class was very poor. जो गरीब थे वो कैसे थे, बहुत पुअर हो गए थे। They had to work for long durations, उनको लंबे लंबे समय तक काम करना पड़ता था, ठीक है। Majority of the labours were connected to their villages and often use to go back home during cultivation period. अब साल में फसल तो एक ही उगनी है, तो वो क्या करते थे, फसल कितने महीने की होगी, दो से तीन महीने की। तो जो बहुत गरीब लेबर हुआ करते थे वो क्या करते थे, दो तीन महीने के लिए गाँव में आते थे, वहाँ पे मतलब अपनी ज़मीनों पे या जो किसी और की ज़मीन होती थी वहाँ पे मजदूर बन के खेती करते थे, कृषि करते थे और उससे पैसा कमाते थे। पर पूरे साल बाकी तो वो बेरोजगार हो गए, तो बाकी पूरे साल वो क्या करते थे, iron and steel production industries में जाते थे, वहाँ मजदूर बन के काम करते थे और वहाँ से पैसा अर्न करते थे। इसलिए उनको पूरे साल काम के लिए बहुत ज़्यादा भागदौड़ करनी पड़ती थी, बहुत ज़्यादा काम करना पड़ता था और बहुत कम कमाई हो पाती थी। The Russian peasants pooled their land together periodically to their commune uh, mir and used to do farming together. तो यहाँ के लोग क्या करते थे, जो पीजेंट्स थे वो क्या करते थे, अपनी जो ज़मीनें थी वो क्या करते थे, जो कम्यून होते थे, ये जो मीर, वहाँ के कम्यून को मीर कहते थे, उनको क्या करते थे, उनके साथ शेयर कर लेते थे, ठीक है। And the feeling of collective, collective मतलब होता है कि मिलजुल कर, सामूहिक रूप से, तो सभी लोग क्या करते थे, मिलजुल कर आ, काम करते थे। Became the motivational base for socialist revolution. तो क्या हुआ कि यहाँ पे लोगों ने क्या किया, अपनी छोटी छोटी जोतों पे, यानी छोटे छोटे खेतों पे, जोते और खेते मतलब होता है ज़मीन, छोटी छोटी ज़मीन, छोटी छोटी ज़मीनों पे खेती करने के बजाय ये लोग क्या करते थे, अपनी ज़मीनों को इकट्ठा करके बड़ा कर देते थे, जोड़ कर देते थे और सब मिलकर उस पर खेती करते थे। तो जब मिलकर लोग खेती करने लगे तो लोगों के अंदर भाईचारा बढ़ने लगा, ठीक है। लोगों के अंदर भाईचारा बढ़ने लगा तो लोगों को ये रियलाइज़ होने लगा कि अच्छा, अगर हम मिलजुल कर इसी तरीके से साथ रहेंगे तो हम देश में बहुत कुछ कर सकते हैं। तो यहाँ से क्या हुआ, सोशलिस्ट रेवोल्यूशन भी क्रिएट हुआ, यानी कि आप कह सकते हो कि लोग, लोगों ने सामाजिकता सीख ली, ठीक है। सामाजिकता मतलब मिलजुल कर एक साथ रहना, सामाजिकता सीख ली, ठीक है। और इन लोगों ने डिसाइड किया कि अब हमें सामाजिक बनना, एक साथ यहाँ से सोशलिस्ट रेवोल्यूशन भी स्टार्ट हो गया। Liberal social democrats and social revolutionary wanted to abolish the autocracy due to the poor economic conditions and they wanted a socialist. अब क्या हुआ कि यहाँ पे जितने भी लोग थे, इन लोगों ने ये डिसाइड किया कि अब हमें ये जो हमारी जो सरकार है ये हमें चाहिए ही नहीं, ये जो हमारी राजा है ये हमें चाहिए ही नहीं, हमें कौन चाहिए, हमें एक ऐसी सरकार चाहिए, हमें राजा नहीं चाहिए, हमें एक ऐसी सरकार चाहिए जहाँ पूरे देश के लिए सबके लिए सेम एक जैसे नियम हो, एक जैसे कानून हो, हमें एक सोशलिस्ट कंट्री चाहिए, हमें एक डेमोक्रेटिक कंट्री चाहिए, ठीक है। ये जो ऑटोक्रेसी है इसको ख़त्म करो और हमें एक डेमोक्रेट्स दो, हमें एक सोशलिस्ट कंट्री दो जहाँ पे पार्लियामेंट हो और पार्लियामेंट हमारे लिए डिसीज़न ले, वहाँ पे पार्लियामेंट का चुनाव हम जनता के द्वारा हो और जो पार्लियामेंट हो वहाँ पे जो भी डिसीजंस हो वो हम जनता की भलाई के लिए हो और हम उनको वोटिंग करके सेलेक्ट करें, ठीक है। तो इसलिए उन्होंने अपने सोशलिस्ट होने के लिए डिमांड करनी शुरू कर दी, अपने राजा का जो था वो बहिष्कार करना शुरू कर दिया। आगे देखते हैं सोशलिज्म इन रशिया। रशिया में सोशलिज्म यानी समाजवाद कैसे पनपा। The Russian Social Democratic Workers Party was formed in 1898। हुआ क्या कि रशिया के जो वर्कर्स थे, जो जितने भी वर्कर्स थे उन्होंने मिल के अपनी एक टीम बनाई, एक गठन किया अपनी एक टीम का 1898 में, जिसका नाम था the Russian Social Democratic Workers Party, ठीक है। और जब वर्कर्स ने अपनी पार्टी बनाई तो पीजेंट्स यानी जो किसान थे उन्होंने अपनी पार्टी बनाई। Peasants also form the Socialist Revolutionary Party in 1900। तो इन्होंने जो पीजेंट्स थे उन्होंने अपनी पार्टी बना ली। इन ईयर 1903 यानी कि 1903 में ये जो पहले पार्टी बनी थी वर्कर्स की, उनका क्या हो गया, ब्रेकडाउन हो गया, वो दो पार्ट्स में डिवाइड हो गए। Russian Democratic Party was decided in to a Bolshevik यानी मेजॉरिटी एंड मैंशविक यानी कि माइनॉरिटी। इन्होंने दो पार्ट्स में अपनी पार्टी को डिवाइड कर दिया, मेजॉरिटी एंड माइनॉरिटी। तो इस तरीके से सोशलिज्म क्रिएट हुआ रशिया में। आगे देखते हैं Bloody Sunday and the 1905 revolution. Bloody Sunday और 1905 का रेवोल्यूशन क्या था? During the time of unrest when change was demanded, a group of workers reached the reached the winter palace of the अब क्या हुआ कि जो वहाँ के राजा थे, ठीक है, जो वहाँ के राजा थे उनके पैलेस पे ये सभी लोग, जो ज़ार वहाँ के राजा थे उनके पैलेस पे ये सभी लोग जो वर्कर्स की टीम बनी थी, इन्होंने अपना एक मोर्चा बनाया और ये लोग राजा के पैलेस पे उनके भवन में, उनके राजभवन में पहुँच गए। क्या करने के लिए? विद्रोह करने के लिए। The group was attacked by the police. पर राजा की जो पुलिस थी उन्होंने क्या किया, अटैक कर दिया। किस पे? जो जनता गई थी, ठीक है, उन पे अटैक कर दिया। Over hundred workers were killed. इसमें लगभग सौ से ज़्यादा जो वर्कर्स थे वो मारे गए। The incident was known as Bloody Sunday. इसी इंसिडेंट को ब्लडी संडे के नाम से जाना जाता है। Under the pressure of revolution, इस प्रेशर में जो ये बहुत ज़्यादा प्रेशर था राजा के ऊपर, उससे उसने क्या किया, allow the creation of an elected, उन्होंने क्या किया कि एक पार्लियामेंट को क्रिएट करने की परमिशन दे दी। क्यों? क्योंकि उनको पता था भाई पूरे देश के जो किसान हैं वो भी मेरे खिलाफ हो गए हैं, पूरे देश के जो वर्कर्स हैं वो भी मेरे खिलाफ हो गए हैं, अब जब पूरे देश की जनता ही मेरे खिलाफ हो गई है तो मेरा रहना तो संभव ही नहीं है। राजा को ये एहसास हो गया था। तो राजा ने क्या किया, इनकी नहीं मानूंगा तो क्या करेंगे ये लोग, मुझे ही मार देंगे। तो राजा ने डर के मारे क्या किया, उसके ऊपर इतना ज़्यादा दबाव पड़ गया था कि उसने पार्लियामेंट बनाने की परमिशन दे दी। पार्लियामेंट का क्या था कि जनता की परमिशन से, मतलब जनता की वोटिंग से एक पार्लियामेंट बनती और उस पार्लियामेंट में वो डिसीजंस लिए जाते जो जनता की भलाई के लिए होते, जनता के बारे में सोच के लिए जाते। तो उसने पार्लियामेंट बनाने की परमिशन दे दी। द फर्स्ट वर्ल्ड वॉर, पहला world war. The first world war had a severe impact on Russia. जो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर था उसका बहुत बड़ा इम्पैक्ट रशिया के ऊपर पड़ा, सबसे बड़ा असर रशिया के ऊपर पड़ा। Russian armies lost badly in Germany. Russian army जो थी उसने एंड ऑस्ट्रेलिया, रशियन आर्मी बहुत ज़्यादा मात्रा में उनका नुकसान हुआ जर्मनी और ऑस्ट्रेलिया में, बहुत सारी आर्मी का, ठीक है। The war between 1914 to 1917 severely affected industries and farming also. 1914 से 1917 के बीच में जो ये वॉर चला इसमें बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ रशिया का, और वहाँ की जो इंडस्ट्री थी, वहाँ के जो फार्मर्स थे, उन सभी पे इसका असर बहुत ज़्यादा बुरा पड़ा। देयर वर लेबर शॉर्टेज, जो मजदूर थे उनकी संख्या कम होने लगी क्योंकि आर्मी की संख्या बढ़ने लगी। Large supply, large supplies of grains were sent to feed the army. बहुत ज़्यादा मात्रा में जो फसल उगाया जाता था वो सारा अनाज आर्मी को फीड करने के लिए, अनाज आर्मी को खिलाने के लिए भेज दिया जाता था। For the people in the cities, जो गांव के और जो शहर के लोग थे, जो जनता थी बाकी देश की, ब्रेड फ्लोर बिकेम स्केयर, उनके लिए मात्रा कम होने लगी, उनके लिए अनाज कम पड़ने लगा, यानी कि समाज के लिए, दुनिया जो रशिया की जनता थी उनके लिए अनाज की कमी होने लगी। सारा अनाज कहाँ जा रहा था? सोल्जर्स को, यानी कि जो वहाँ के सोल्जर्स थे उनको फीड करने के लिए चला जाता था। तो जो किसान थे, जो जनता थी वहाँ की, वो गरीब होती गई, उनके लिए अनाज भी कम पड़ने लगा। Soldiers did not wish to fight a war, और जो सोल्जर्स थे वो भी वॉर नहीं करना चाहते थे, वो भी लड़ाई नहीं करना चाहते थे। बिगन सपोर्टिंग द रेवोल्यूशनरीज, तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने भी स्टार्ट कर दिया, क्या कर, स्टार्ट कर दिया, रेवोल्यूशनरीज को सपोर्ट करना, कि जितने लोग रेवोल्यूशन कर रहे हैं, मतलब जितने लोग आंदोलन कर रहे हैं, उन्होंने भी उसको सपोर्ट करना के शुरू कर दिया कि हमें भी ये वॉर नहीं करना, हमें भी ये युद्ध नहीं लड़ना, हमें भी आज़ादी चाहिए, ठीक है। तो इस तरीके से उन्होंने भी रेवोल्यूशन करने वाले लोगों को सपोर्ट करा। तो ये था आज का हमारा रशियन रेवोल्यूशन। अब हम देख लेते हैं इसके four questions. Which region were the parts of the Russian empire. अभी हमने सबसे पहले स्टार्टिंग में डिस्कस किया था कि कौन-कौन से रीजन थे जो रशियन एम्पायर का पार्ट थे पहले। दूसरा देख लेते हैं, how was the psycho economic condition of Russian empire before the Russian revolution. Russian revolution start होने से पहले, रूस की क्रांति शुरू होने से पहले वहाँ पे सोशल और इकोनॉमिक कंडीशन कैसी थी वो बतानी है इसमें। Write briefly about two similarities and two differences you find between French revolution and Russian revolution. आपको दो सिमिलैरिटीज़ बतानी है और दो डिफरेंसेस बताने हैं फ्रेंच रेवोल्यूशन और रशियन रेवोल्यूशन में। How a war can affect the people of a country, और कोई भी वॉर किसी भी देश की जनता को कैसे अफेक्ट करती है वो बताना है। तो ये है आज के हमारे चारों क्वेश्चंस और अब हम डिस्कस कर लेते हैं इसके आंसर्स।
Question number one, which regions were the part of Russian Empire? Russian Empire का पार्ट कौन सा कौन कौन से रीजन थे? तो the Russian Empire included current day Finland, Latvia, Estonia, parts of Poland, Ukraine and Belarus. ये जो पार्ट्स थे ये रशिया का, रशियन एम्पायर का पार्ट हुआ करते थे। And question number two, how was the psycho economic condition of Russian Empire before the Russian Revolution? Russian Revolution होने से पहले वहाँ की कंडीशन कैसी थी social and economic? Social and economic condition of Russian Russia before the revolution 1905, यानी कि 1905 से पहले वहाँ की कंडीशन कैसी थी? Number one, about 85% of the Russian population earned their living from agriculture and peasants condition was pathetic. तो यहाँ की लगभग 85% से ज़्यादा जो पॉपुलेशन थी वो कैसी थी? एग्रीकल्चर पे डिपेंडेंट थी और जो लोग पीजेंट्स थे उनकी कंडीशन कैसी थी? बहुत ज़्यादा ख़राब थी। Number two, workers were divided in social groups. जो वहाँ के वर्कर्स थे वो अलग अलग ग्रुप्स में डिवाइड होने लगे। Most industries were the private property of industrialist. ज़्यादातर वहाँ की जो इंडस्ट्रीज थी वो प्राइवेट प्रॉपर्टी थी बड़े बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट की। The relation between peasants and landlords were not good. वहाँ के जो पीजेंट्स और लैंडलॉर्ड के बीच में रिलेशन थे वो कैसे थे? अच्छे नहीं थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Question number three, write briefly about two similarities and two differences you find between French Revolution and Russian Revolution. तो सिमिलैरिटीज़ क्या है इसमें? दो सिमिलैरिटीज़ हैं। In both revolutions the people of the country were troubled by economic problem and heavy taxes. दोनों रेवोल्यूशन में लोग थे इकोनॉमिक कंडीशन से बहुत परेशान थे और हैवी टैक्सेस से। Number two, the main reason for both revolutions was the end of autocratic government system of capitalist and rulers and the establishment of republic and democracy. यानी कि लोग जो थे वो uh, अपने जो राजाओं का शासन था उनको समाप्त करना चाहते थे और एक डेमोक्रेसी या डेमोक्रेटिक कंट्री चाहते थे, एक रिपब्लिक कंट्री चाहते थे। नेक्स्ट है इनके differences. After revolution France become a democratic country while Russia communist. जब ये रेवोल्यूशन हो गया उसके बाद फ्रांस जो था वो एक डेमोक्रेटिक कंट्री बन गया, जबकि रशिया जो था वो कम्युनिस्ट बन गया। Number two, a difference between two revolutions, दोनों रेवोल्यूशंस के बीच में क्या डिफरेंस है? Is that the Russian had an unsuccessful pre revolution in 1905 and the French decided towards a democracy. तो ये थे इनके डिफरेंसेस। अब हम आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा लास्ट क्वेश्चन है, how a war can affect the people of the country. War किसी भी कंट्री को कैसे अफेक्ट करता है? Due to the war the people of the country have to face many problems.
अगर किसी भी कंट्री में वॉर होता है तो बहुत सारी प्रॉब्लम्स को फेस करना पड़ता है वहाँ की जनता को। People have to face physical, mental and financial problems. लोगों को फिजिकल, मेंटल एंड फाइनेंशियल हर तरह की प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ता है। फिजिकली आपने देखा है कि जो आर्मी वाले लोग हैं वो वहाँ जाएंगे, वो मर जाएंगे, तो फिजिकली भी उनको सामना, चोट लगेगी, ज़ख्मी होंगे, तो इस तरीके से उनको कई तरह के सामना करना पड़ेगा। मेंटली मतलब लोगों के दिमाग पे भी टेंशन रहता है, जैसे अगर किसी भी कंट्री में कोई अटैक होगा, कोई लड़ाई चल रही होगी, तो वहाँ के लोग कितने स्ट्रेस आउट रहते हैं, तो इस तरीके से मेंटली भी उनको इफेक्ट होता है और फाइनेंशियली भी होता है। Not only this but their future generations also have to face many problems. ना कि सिर्फ उनको, लेकिन उससे इतना बड़ा नुकसान होता है कि आने वाली भविष्य की जो जनरेशन होती है उनको भी इसका सामना करना पड़ता है। तो ये थे आज के हमारे क्वेश्चंस। और अब हम आ, मास्टर सीरीज़ में नेक्स्ट मंडे से आपसे चाहते हैं कि सभी बच्चे हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारे चैनल को ज्वाइन करें और मास्टर सीरीज़ के लिए वोट करें, ताकि हम यही चैप्टर्स आपको मास्टर सीरीज़ में डिटेल में पढ़ा सकें और समझा सकें। अगर कोई डाउट या कन्फ्यूज़न हो तो आप कमेंट में कमेंट करके ज़रूर बताएं। कमेंट बॉक्स में जाएं, कमेंट करें और अपना ओपिनियन दें। ठीक है, थैंक यू बच्चों, बाय बाय।